नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोकसभा चुनाव 2019 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 में कौन सा नेता किस सीट से हारा है या फिर जीता है, और जीता है तो कितनी वोटों से जीता है या फिर हारा है, इसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। भारत देश के जितने भी प्रमुख नेता हैं उनके बारे में हम जानेंगे, किस सीट से चुनाव लड़ रहे थे और कितनी वोटों से जीते हैं या फिर हारे हैं, इसकी संपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। तो आप बने रहिए हमारे साथ, इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर 2019 में हुए चुनाव की कुल सीटों के बारे में। तो दोस्तों 2019 में कुल सीटों की संख्या थी 542, यानी कि लोकसभा की पाँच सौ बावन सीटें हैं, लेकिन पाँच सौ बावन सीटों पर चुनाव ना होकर 2019 में 542 सीटों पर यहां पर मतदान किया गया था और बहुमत के लिए आवश्यक सीटें दो सौ बहत्तर। तो दोस्तों बहुमत किसको प्राप्त हुआ है? तो बहुमत प्राप्त हुआ है भाजपा प्लस यानी कि एनडीए को यहाँ पर बहुमत प्राप्त हुआ है। उनकी टोटल सीट यहाँ पर तीन सौ बावन सीटें यहाँ पर मिली हुई हैं एनडीए के लिए, जिसमें केवल भाजपा पार्टी के लिए ही यहाँ पर 303 सीटें प्राप्त हुई हैं 2019 के चुनाव में। वहीं बात करें कांग्रेस और कांग्रेस के सहयोगी दलों को, तो यहाँ पर टोटल यहाँ पर सीटें मिली हैं छियानवे सीटें यहाँ पर मिली हुई हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 2014 की अपेक्षा इनको 36 सीटें एक्स्ट्रा मिल गई हैं। और दोस्तों यहाँ पर सपा और भाजपा का महागठबंधन की बात करें तो यहाँ पर उनको 15 सीटें यहाँ पर प्राप्त हुई हैं। वहीं तृणमूल की बात करें यहाँ पर 22 सीटें मिली हुई हैं और अन्य के लिए यहाँ पर केवल सत्तावन सीटों से ही संतुष्ट होना पड़ा है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं गवर्नमेंट किसकी बनेगी। दोस्तों गवर्नमेंट भाजपा की गवर्नमेंट यहाँ पर दोबारा बन चुकी है और अब प्रधानमंत्री को शपथ ही यहाँ पर केवल लेनी है। तो चलिए दोस्तों हम जान लेते हैं कौन सा नेता किस क्षेत्र से जीता है या फिर हारा है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं नरेंद्र मोदी जी की। दोस्तों नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री यहाँ पर दोबारा शपथ लेने वाले हैं। और दोस्तों इनका जो निर्वाचन क्षेत्र यहाँ पर सीट की बात करें तो नरेंद्र मोदी सीट से लड़ रहे थे, उत्तर प्रदेश की वाराणसी से यह लड़ रहे थे। और दोस्तों यह उत्तर प्रदेश की वाराणसी सीट से लड़ रहे थे और यह जो वोटों से जीते हैं तो यह देख लीजिए आप चार लाख उन्यासी हज़ार पाँच सौ पाँच वोटों से यह जीते हैं। ठीक है, यानी दोस्तों नरेंद्र मोदी की जो जीत हुई है चार लाख उन्यासी हज़ार पाँच सौ पाँच वोटों से यह जीत हुई है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर राहुल गांधी जी की। तो राहुल गांधी जी भी यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश से लड़ रहे थे, कहाँ से? अमेठी से यहाँ इन्होंने चुनाव लड़ा था। और दोस्तों राहुल गांधी को अमेठी से यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा है और हार कितने तो पचपन हज़ार एक सौ बीस वोटों से हार का सामना यहाँ पर करना पड़ा है। लेकिन दोस्तों राहुल गांधी जी जो हैं एक सीट से और, और यहाँ पर लड़ रहे थे, उस सीट का नाम है केरल की वायनाड सीट, जहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा वोटों से यहाँ पर जीत मिली है। लगभग आठ लाख वोटों से यह राहुल गांधी को जीत मिली है। ठीक है, कहाँ से? केरल के वायनाड सीट से। ठीक है, वहीं आप बात करते हैं दोस्तों अमित शाह की। दोस्तों अमित शाह जो लड़ रहे थे गुजरात की गांधीनगर सीट से, कहाँ से? गुजरात की गांधीनगर सीट से यह निर्वाचन चुनाव लड़ रहे थे। और जो अमित शाह है यह दोस्तों देखिए पाँच लाख पचपन हजार आठ सौ तैतालीस वोटों से इन्होंने जीत अपनी दर्ज की है। ठीक है, अब चलते हैं आगे। अगली प्रत्याशी हैं अपनी सोनिया गांधी जी। सोनिया गांधी जी जो यहाँ पर चुनाव लड़ रही थी उत्तर प्रदेश की रायबरेली लोकसभा सीट से, कहाँ से? रायबरेली से। और इन्होंने जीत दर्ज की है एक लाख सड़सठ हजार एक सौ अठहत्तर वोटों से यहाँ पर इनको जीत मिली हुई है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर अखिलेश यादव जी के, तो अखिलेश यादव जी उत्तर प्रदेश सीट, उत्तर प्रदेश से सीट का नाम आजमगढ़, आजमगढ़ से यह निर्वाचन क्षेत्र में उतरे थे। और अखिलेश यादव जी यहाँ पर जो जीते हैं दो लाख उनसठ हजार आठ सौ चौहत्तर वोटों से इनको जीत मिली हुई है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर राजनाथ सिंह जी की, तो राजनाथ सिंह जी भी यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश से ही यहाँ पर चुनाव लड़ रहे थे। और किस सीट से? तो दोस्तों राजनाथ सिंह की सीट है लखनऊ। दोस्तों राजनाथ जी लखनऊ सीट से तीन लाख सैंतालीस हजार तीन सौ दो वोटों से यहाँ पर उनको जीत मिली हुई है। ठीक है, चलिए दोस्तों अगले नेता यहाँ पर है दिग्विजय सिंह। दोस्तों दिग्विजय सिंह कांग्रेस के बहुत बड़े यहाँ पर नेता हैं, लेकिन दोस्तों कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं जैसे कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी और दिग्विजय सिंह, इन दोनों को हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों मध्य प्रदेश की भोपाल सीट से लड़ रहे थे और इनको तीन लाख चौंसठ हजार आठ सौ बाईस वोटों से हार का सामना करना पड़ा है, जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस है। ठीक है, भाई यहाँ पे बात करें दोस्तों नितिन गडकरी जी की। नितिन गडकरी जी का यह लड़ रहे थे चुनाव महाराष्ट्र की नागपुर सीट से। कहाँ से? महाराष्ट्र की नागपुर सीट से यह निर्वाचन में उतरे हुए थे और इनको यहाँ पर दो लाख सोलह हजार नौ वोटों से यहाँ को जिनको जीत प्राप्त हुई है। वहीं बात करें यहाँ पर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की, तो दोस्तों यह जो चुनाव लड़ रहे थे मध्य प्रदेश की गुना सीट से। कहाँ से? मध्य प्रदेश की गुना सीट से लड़ रहे थे और इनको यहाँ पर देखिए एक लाख पच्चीस हजार पाँच सौ उनचास वोटों से यह हारे हैं। ठीक है, दोस्तों यह ज्योतिरादित्य सिंधिया तो इनको कोई भी मानने वाला नहीं था कि इनको हार का सामना भी देखना पड़ा, लेकिन दोस्तों भारत देश एक लोकतंत्र देश है, कुछ भी इसमें हो सकता है। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। अगले यहाँ पर हैं मुलायम सिंह यादव जी। दोस्तों मुलायम सिंह यादव जी यहाँ पर उत्तर प्रदेश से मैनपुरी सीट से यहाँ पर चुनाव लड़ रहे थे और इन्होंने इन्हें भी चौरानवे हज़ार तीन सौ नौ वोटों से बीस चौरानवे हज़ार तीन सौ नवासी वोटों से इनको जीत मिली हुई है। कितनी? चौरानवे हज़ार तीन सौ नवासी वोटों से मुलायम सिंह यादव को जीत प्राप्त हुई है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर रविशंकर प्रसाद जी की, तो रविशंकर प्रसाद जी जो हैं यहाँ पर देख लीजिए दो लाख चौरासी हज़ार छः सौ संतावन वोट से यहाँ पर जीत गए हैं। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर शीला दीक्षित जी की, तो शीला दीक्षित जी हैं यह दिल्ली सीट से लड़ रही थी। कहाँ से? उत्तर पूर्वी दिल्ली से, जो कि कांग्रेस की प्रत्याशी थी। और दोस्तों इन्हें भी तीन लाख छियासठ हज़ार एक सौ दो वोट से यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा है। शीला दीक्षित दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री भी रही हैं और इनको भी यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा है, वो भी तीन लाख छियासठ हज़ार एक सौ दो वोटों से। तो चले दोस्तों अब चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगले यहाँ पर प्रत्याशी हैं अपने गिरिराज सिंह जी। गिरिराज सिंह जी कहाँ से लड़ रहे थे दोस्तों? यह बिहार से मैग बेगूसराय सीट से लड़ रहे थे और इनको यहाँ पर चार लाख बाईस हज़ार दो सौ सत्रह वोटों से यहाँ पर जीत प्राप्त यहाँ पर इनको हुई है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर हरसिमरत कौर बादल जी, दोस्तों यह अकाली दल की प्रत्याशी थी और यह पंजाब से चुनाव लड़ रही थी। पंजाब की बठिंडा सीट से यह चुनाव लड़ रही थी और इनको भी दोस्तों यहाँ पर केवल इक्कीस हज़ार सात सौ बहत्तर वोटों से इनको जीत प्राप्त हुई है। कितनी? इक्कीस हज़ार सात सौ बहत्तर सीटों वोटों से इनको जीत प्राप्त हुई है। काफ़ी कम अंतर से यह जीती हुई हैं। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की, तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो है यह हरियाणा राज्य की सोनीपत सीट से लड़ रहे थे, हरियाणा की सोनीपत सीट से लड़ रहे थे और यह कांग्रेस के प्रत्याशी थे। इनको भी दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं, केवल एक लाख चौंसठ हज़ार आठ सौ चौंसठ वोटों से हार का सामना इनको भी करना पड़ा है। ठीक है, कितनी? एक लाख चौंसठ हज़ार आठ सौ चौंसठ वोटों से। अब बात करें दोस्तों अगले प्रत्याशी की, तो अगले प्रत्याशी जी हैं अपने राजवर्धन सिंह राठौर जी। तो राजवर्धन सिंह राठौर जी जो कि राजस्थान की जयपुर ग्रामीण सीट से लड़ रहे थे और इन्हें जो जीत का अंतर है तीन लाख तिरानवे हज़ार एक सौ इकहत्तर वोट से जीत प्राप्त इनको हुई है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर मेनका गांधी जी की, तो दोस्तों मेनका गांधी जी जो हैं यह भाजपा के प्रत्याशी और उत्तर प्रदेश की सुल्तानपुर सीट से चुनाव मैदान में थी और इनको भी यहाँ पर चौदह हज़ार पाँच सौ छब्बीस वोटों से जीत प्राप्त हुई है। केवल चौदह हज़ार पाँच सौ छब्बीस वोटों से जीत प्राप्त हुई है। काफ़ी कम अंतर इनका भी रहा है मेनका गांधी जी का। अब वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर शरद यादव जी की, तो शरद यादव जी जो हैं यह बिहार से मधेपुर सीट से निर्वाचन मैदान में थे और इनको यहाँ पर तीन लाख तीन लाख एक हज़ार पाँच सौ सत्ताईस वोटों से हार का सामना इनको भी यहाँ पर करना पड़ा है। ठीक है, अब बात करें दोस्तों अगले नेता की नरेंद्र सिंह तोमर जी, तो नरेंद्र सिंह तोमर जी जो है मध्य प्रदेश की मुरैना सीट से लड़ रहे थे। कहाँ पर? मध्य प्रदेश की मुरैना सीट से लड़ रहे थे और इनको यहाँ पर एक लाख तेरह हज़ार तीन सौ इकतालीस वोटों से यहाँ को इनको भी जीत यहाँ पर प्राप्त हुई है। वहीं बात करें दोस्तों अशोक चौहान की, तो दोस्तों अशोक चौहान जो है यह महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और यह महाराष्ट्र से लड़ रहे थे नांदेड़ से। और दोस्तों इनको भी यहाँ पर देखिए चालीस हज़ार एक सौ अड़तालीस वोटों से हार का सामना इनको करना पड़ा है। वहीं बात करें यहाँ पर दोस्तों अंग्रेज प्रत्याशी की कांतिलाल भूरिया जी, तो कांतिलाल भूरिया जी मध्य प्रदेश की रतलाम सीट से यह मैदान में थे और इनको भी यहाँ पर नब्बे हज़ार छः सौ छत्तीस वोटों से हार का सामना करना पड़ा है। ठीक है, अब बात करते हैं अगले प्रत्याशी की, तो अगले प्रत्याशी यहाँ पर हैं दोस्तों नकुल नाथ जी। तो दोस्तों नकुल नाथ जी एकमात्र ऐसे प्रत्याशी हैं कांग्रेस पार्टी के जो कि मध्य प्रदेश में जीते हैं। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश की उनतीस सीटों में से अट्ठाईस सीटें जो हैं यह भाजपा के खाते में चली गई हैं और कांग्रेस के खाते में केवल एक सीट ही आई है। कौन सी? छिंदवाड़ा, वो भी नकुल नाथ जी यानी कि कमलनाथ के पुत्र नकुलनाथ। मध्य प्रदेश के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ जी, उनके सुपुत्र हैं नकुलनाथ और केवल इन्होंने यहाँ पर जीत दर्ज की है मध्य प्रदेश की केवल एकमात्र उनतीस सीटों में से। और दोस्तों ये भी ज़्यादा अंतर से नहीं, केवल सैंतीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस वोटों से इनको यहाँ पर जीत प्राप्त हुई है। अब बात करें अगले प्रत्याशी सुखबीर सिंह बादल जी। दोस्तों सुखबीर सिंह बादल जी अकाली दल के प्रत्याशी थे, यह पंजाब से लड़ रहे थे फिरोजपुर सीट से और यह एक लाख अंठानवे हज़ार आठ सौ पचास वोटों से यहाँ पर इनको जीत प्राप्त हुई है। ठीक है, अब अगले प्रत्याशी हैं वैभव गहलोत जी। दोस्तों वैभव गहलोत जी लड़ रहे थे राजस्थान की जोधपुर सीट से। ठीक है दोस्तों, जोधपुर सीट से इनको यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा है। दो लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ चालीस वोटों से हार का सामना इनको भी करना पड़ा। चलिए अगले प्रत्याशी की बात करें यहाँ पर हेमा मालिनी जी। दोस्तों हेमा मालिनी जी उत्तर प्रदेश की मथुरा सीट से चुनाव लड़ रही थी और यह दो लाख तिरानवे हज़ार चार सौ इकहत्तर वोटों से इनको यहाँ पर जीत प्राप्त हुई है। वहीं बात करें अगले प्रत्याशी की दुष्यंत सिंह की। दुष्यंत सिंह जी हैं, यह राजस्थान की झालावाड़ बारह सीट से यहाँ पर चुनाव में लड़ रहे थे और यह भी दोस्तों यहाँ पर चार लाख तिरपन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वोटों से विजय हुए हैं। अगली प्रत्याशी हैं दोस्तों यहाँ पर देखिए उर्मिला मातोंडकर। दोस्तों यह महाराष्ट्र से बम्बई उत्तर से यह लड़ रही थी और इनको चार लाख पैंसठ हज़ार दो सौ सैंतालीस वोटों से हार का सामना करना पड़ा। अब चले दोस्तों अगले प्रत्याशी की बात करें दोस्तों यहाँ पर बाबुल सुप्रियो। दोस्तों बाबुल सुप्रियो जी हैं पश्चिम बंगाल से हैं और यह पश्चिम बंगाल भाजपा प्रत्याशी सीट का नाम है आसनसोल। दोस्तों पश्चिम बंगाल की सीट आसनसोल से यह लड़ रहे थे और यह एक लाख संतानवे हज़ार छः सौ सैंतीस वोटों से यह यहाँ पर जीत दर्ज उन्होंने की है। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर डिम्पल यादव जी की। दोस्तों डिम्पल यादव जी उत्तर प्रदेश की कन्नौज सीट से यह लड़ रही थी, जो कि सपा पार्टी की प्रत्याशी थी और इनको यहाँ पर केवल बारह हज़ार तीन सौ तिरपन वोटों से यहाँ हार का सामना इनको करना पड़ा है, यानी कि बहुत ही कम वोटों से यह हारी हैं। केवल एक दो यहाँ पर बारह हज़ार तीन सौ तिरपन वोट से इनको हार का सामना करना पड़ा है डिम्पल यादव जी को। अब वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर मानवेंद्र सिंह जी। दोस्तों मानवेंद्र सिंह जी है एक जाने माने नेता थे राजस्थान के, जो कि बाड़मेर सीट से निर्वाचन क्षेत्र में थे और इनको यहाँ पर तीन लाख तेईस हज़ार आठ सौ आठ वोटों से हार का सामना इनको भी यहाँ पर करना पड़ा है। तो दोस्तों इस सीट में हमने जाने देश के प्रमुख नेता जो कि हार या जीत का अंतर हमने इस वीडियो में डिस्कस किया है। यदि आपको वीडियो यह पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और यदि आपने अपना चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल Shiksha Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक ज़रूर कर दें ताकि आपको मिलती रहे हमारी तरफ से पल पल की अपडेट। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।